Hello everyone, तो भाई आप लोग 11th क्लास में आगे, अब जो है कुछ बड़े लोगो वाली बाते कर लेते हैं, आपने 10th क्लास में area पड़ा होगा, आपने triangle का area निकाला होगा, आपने square का area निकाला होगा, आपने parallelogram का area पड़ा होगा, तो आप लोग जानते हैं कि ये जो area है, हम vector का use करके भी निकाल सकते हैं, अगर हमें vector पता हैं, तो vector का use करके भी किसी triangle का, या parallelogram का, square का, rectangle का area निकाल सकते हैं, vector बहुत ही important topic है, जो कि आप 11th क्लास के शुरू में ही पड़ेंगे, और ये topic जो है, especially जो बच्छे NEET और JEE की तयारी करना चाते हैं, जो बच्छे doctor या engineer बनना जाते हैं, उनके लिए तो भाई बहुत ही important topic है, तो भाई अगर आप लोग भी तयारी कर रहे हैं, तो आज ही हमारे batch को join कर सकते हैं, batch जो है शुरू होने वाला है, इसमें आपको क्या मिलने वाला है, इसमें आपको मिलने वाली है, life classes, आपको मिलने वाले है, DPPs, और मिलेंगे, इतनी टेस्ट मिलेंगे, तो कितना प्राइज होगा, तो इसका प्राइज केवल और केवल है, तीन से चार हजार रुपे के बीच में, different depending on the courses, चार हजार रुपे के आसपस प्राइज है, वो भी पूरे साल का, तो भाई, आज ही join करिए, जो form दिया हुए, description में आप भड़ सकते हैं, हमारी टीम आपको call करेगी और join करेगी हमारे batch में, और आप comment section में जरूर लिखेगा कि क्या आपको पता है, क्या आपको पहले पता था, कि हम जो है vector का use करके triangle का या पैलेलोग्राम का area निकाल सकते हैं, तो वाई, यसे पढ़ते रहिए, अपनी तयार आपको पता है, क्या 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 आपको पता है, क्या